दुनिया के सारे शौक पाले नहीं जाते, कांच के खिलौने हवा में उछाले नहीं जाते। परिश्रम करने से जीत हो जाती है आसान, क्योंकि हर काम तकदीर के भरोसे टाले नहीं जाते। तो इसी के साथ अपन आज के दिन की शुरुआत करते हैं गाइस। लाइक का जो आपका टारगेट है वो 300 लाइक का टारगेट है, तो फटाफट समय ना वेस्ट करते हुए लाइक का बटन तुरंत हिट कर दीजिए। और खबरी पॉडकास्ट पर आप डेली ऑडियो लेक्चर्स भी सुन सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन पर इसकी लिंक आपको मिल जाएगी। तो 20 फरवरी 2021 का मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs का ये लेक्चर है गाइस। ये जो लेक्चर है यहाँ पर सभी सोर्सेज से news को अपन कवर करते हैं। इसका मतलब ये है कि अगर आप रेगुलरली लेक्चर्स को फॉलो करेंगे तो आपको कहीं और से Current Affairs को प्रिपेयर करने की आवश्यकता नहीं होगी। और ये लेक्चर है स्पेशली सिर्फ उन्हीं स्टूडेंट्स के लिए जो civil services की तैयारी कर रहे हैं। तो आप में से जो भी स्टूडेंट्स UPSC civil services या किसी भी स्टेट civil services की तैयारी कर रहे हैं, आपके लिए मैंडेटरी है इस पूरे लेक्चर को एंड तक सुनना। और लेक्चर्स में मैं जो भी इंस्ट्रक्शंस देता हूं आपको, उसको आपको रिलीजियसली फॉलो करना है। अगर आप ऐसा करेंगे तो आपका 100% गारंटी सिलेक्शन होगा। और 100% गारंटी सिलेक्शन की बात मैं यूं ही नहीं कहता हूं, इसके बाकायदा प्रूफ देकर बात करता हूं। UPSC civil services 2020 exam से एक से डेढ़ साल पहले मैंने जो भी टॉपिक्स कवर कराए थे उन्हीं से रिलेटेड क्वेश्चंस बने हैं, आप चेक कर सकते हैं प्रूफ को। और सेम अगर आप स्टेट civil services की तैयारी कर रहे हैं तो यूपीपीसीएस के प्रूफ को भी आप चेक कर सकते हैं, राइट। और आज जो टॉपिक्स अपन कवर करेंगे तो आज छप्पर फाड़कर रिपीटेड टॉपिक्स देखने को मिले हैं, तो रिपीटेड टॉपिक्स देखने वाले हैं। और जनरल स्टडीज पेपर 1 से शुरू करेंगे। चार मीनार के बारे में एक news आई है, इसके बारे में थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे। 75 साल हो गए हैं श्री रामचंद्र मिशन को, तो इसके बारे में जानकारी लेंगे। आईएसएल डिक्शनरी के बारे में डिस्कशन करेंगे। इसके अलावा यूनाइटेड नेशन पीस कीपर्स के बारे में बात करेंगे। इंडिया ने 2 लाख वैक्सीन के doses United Nation peace keepers के लिए प्रोवाइड किए हैं, तो उस पर एक news हम लोग को देखने को मिली थी। इसके अलावा J J act, juvenile justice act, इस पर अमेंडमेंट को मजबू-, मंजूरी जो है दे दी है कैबिनेट ने, तो इस पर थोड़ी सी बात करेंगे। इसके अलावा थोड़ी सी डिस्कशन करेंगे डिफेंस को लेकर एक टॉपिक है उसके बारे में। फिर बात करेंगे नागालैंड असेंबली ने 7 मेंबर का एक पैनल तैयार किया है नागालैंड के अंदर जो नागा पॉलिटिकल इश्यूज हम लोग को देखने को मिल रहे हैं उसको रिजॉल्व करने के लिए, राइट। इसके अलावा फिर पेपर 3 के अंदर नासा के परसिवरेंस मिशन के बारे में थोड़ी सी बात करेंगे। फिर पीएलआई प्रोडक्शन लिंक्ड स्कीम के बारे में एक टॉपिक है तो उसको डिस्कस करेंगे। तो ये सब टॉपिक्स है आज के जो कवर करने जा रहे हैं। और लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोग को बता दूं कि आप लोगों के लिए पीडीएफ पेड पैकेज की सर्विसेज भी अवेलेबल है। मात्र 100 रुपीज पर मंथ की फीस में आपको डेली लेक्चर्स प्रोवाइड किया जाता है। डेली लेक्चर्स की पीडीएफ आपको प्रोवाइड किए जाते हैं, हैंड आउट नोट्स मटेरियल आपको प्रोवाइड किया जाता है, वीकली कंपाइलेशन दिया जाता है पीडीएफ का आपके रिवीजन के लिए, और आपको मंथली मैगजीन प्रोवाइड की जाती है। इतना सब कुछ मात्र 100 रुपीज पर मंथ की फीस में। आप चाहें तो इसको ज्वाइन कर सकते हैं। और पेड पैकेज से रिलेटेड कोई आपको जानकारी चाहिए तो फेसबुक पर आप मुझसे कनेक्ट हो सकते हैं। Kamlaksh jha मेरे नाम को आप सर्च कीजिएगा फेसबुक पर तो मैं आपको मिल जाऊंगा। वहां पर आप मुझे मैसेज करके पूछ सकते हैं पेड पैकेज से रिलेटेड जो भी आपको जानकारी चाहिए, या फिर nine seven one three two eight two eight three eight ये मेरा नंबर है, ध्यान रहे इस नंबर पर कॉल मत कीजिएगा। एसएमएस के थ्रू, व्हाट्सएप के थ्रू या टेलीग्राम पर मैसेज करके आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा रिप्लाई आपके पास विद इन 24 आवर्स आ जाएगा। सो गाइस, आपका कीमती समय ना वेस्ट करते हुए फटाफट लेक्चर को शुरू करते हैं। स्टार्ट करेंगे जीएस पेपर वन की पहली news से। बात करेंगे चार मीनार के बारे में। तो फटाफट नीचे कमेंट बॉक्स पर इस क्वेश्चन का आंसर लिखकर बताइए कि चार मीनार कौन सी सिटी में लोकेटेड है। बहुत इजी सा क्वेश्चन है, मुझे पता है आप सभी लोगों को पता है इसका आंसर। तो चार मीनार को किसके द्वारा बनाया गया था, इसका निर्माण किसके द्वारा किया गया था? तो 1591 में मोहम्मद कुली कुतुब शाह के द्वारा इसका निर्माण किया गया था। एक्चुअली हुआ यह था कि हैदराबाद के अंदर प्लेग की स्थिति थी और जब वो प्लेग खत्म हुआ था, प्लेग समाप्त हुआ था, तब उससे खुश होकर मोहम्मद कुली कुतुब शाह के द्वारा चार मीनार का निर्माण किया गया था। अब यहां पर मैं थोड़ी देर आपको रोककर कुछ चीज बताना चाहता हूं। जैसे कि कभी-कभार क्या होता है कि जो पेपर सेट करते हैं, यानी कि जो क्वेश्चंस आपके बनाते हैं, उनको वो चाहते हैं कि जो नॉन सीरियस स्टूडेंट्स है, क्योंकि देखो आपका जो प्रीलिम्स एग्जाम होता है ये नॉन, नॉन सीरियस स्टूडेंट्स को एलिमिनेट करने का होता है, राइट? क्योंकि ये, अ, जो है वो चुनता है कि जो सीरियस कैंडिडेट है वो अगले पड़ाव पे जाए, मेंस पे जाए, राइट? तो ये प्रीलिम्स का मेन फोकस क्या होता है कि जो नॉन सीरियस है वो हट जाए, यानी कि छटाई करने का इसका काम होता है प्रीलिम्स का। इसमें क्या होता है कि जो क्वेश्चन पेपर सेट कर रहे होते हैं वो स्मार्ट होते हैं, उनको पता होता है कि तुक्का लगाने वाला क्या तुक्का लगा सकता है, ये राइट। तो वो क्या करेंगे, वो क्वेश्चन देंगे कि मोहम्मद कुली कुतुब शाह के द्वारा निम्नलिखित में से फॉलोइंग ऑप्शन में से किस चीज का निर्माण किया गया था, तो उसमें वो मेंशन कर देंगे कुतुब मीनार, राइट। और जिन बच्चों ने पढ़ा नहीं होगा वो कुतुब या कुतुब जो है इसको रिलेट करेंगे कुतुब मीनार के साथ और वो कुतुब मीनार मार्क कर देंगे, बट इसका आंसर जो है वो है चार मीनार, राइट। तो इस तरीके से भी आप लोग को थोड़ा सा पढ़ना है कि कहां पर ट्रिक आ सकती है, राइट। तो क्योंकि अगर आप ये चीज याद रख लोगे, क्योंकि मैंने अभी आपको ये एग्जांपल दे दिया ये कुतुब का, तो आप जो भी स्टूडेंट ये लेक्चर को सुन रहे हैं आप अग-, अगली बार जो है वो आंसर को गलत करेंगे ही नहीं किसी कीमत पे, क्योंकि आपको जैसे ही आप कुतुब देखेंगे तो आप क्लिक, आपके दिमाग में क्लिक हो जाएगा, अरे यार सर ने बताया था कि ये तो मोहम्मद कुली कुतुब शाह जो है उसने चार मीनार बनाया है, ना कि कुतुब मीनार, राइट। तो ये चीज है। तो इस प्रकार से आपको अपनी तैयारी करते हुए चलना है। तो नीचे कमेंट बॉक्स पर जरा ये भी लिखकर बताइए कि कुतुब मीनार जो है वो किसके द्वारा बनाया गया था और कब बनाया गया था, राइट। अच्छा, इसमें एक फैक्ट और ध्यान में रखना कि कुतुब शाही बिल्डिंग जो होती है ना, कुतुब शाही इमारतें, राइट, तो उस इमारतों की खासियत ये होती है कि वहां पर आपको लोटस लीफ बेस दिखाई देगा, राइट। यानी कि उनके कंस्ट्रक्शन में वो लोटस लीफ बेस के बेसिकली चिन्ह वगैरह जो है वो बनाते हैं, साइंस वगैरह बनाते हैं, राइट। तो लोटस लीफ बेस के, तो ये जो चार मीनार है इसके जो मीनार हम लोग को देखने को मिलते हैं उसके बेस पर जो है वो लोटस लीफ बेस उसका हम लोग को देखने को मिलता है, यानी कि लोटस लीफ बेस पर ही इन मीनारों को खड़ा किया गया है, राइट। तो ये चीज है आप लोग को थोड़ी सी ध्यान में रखनी है। और अभी ये टॉपिक news में क्यों था, तो बताया जा रहा है कि जो हमारी आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया जो हम लोग को देखने को मिलती है, एएसआई जो है हमारी, उसके पास आई थी एक RTI query, right to information के तहत एक इंडिविजुअल ने पूछताछ करी थी, एएसआई से पूछा था कि बताइए कि चार मीनार के बगल में कहीं कोई छोटा सा मंदिर, कहीं कोई चिला का रिकॉर्ड पाया गया है क्या? तो उन्होंने जवाब दिया कि कोई भी चिला का रिकॉर्ड जो है वो पाया नहीं गया है चार मीनार के बगल में, राइट। तो ये चीज थी, इसको लेकर ये टॉपिक news में था, बट आपको चार मीनार के बारे में जो अभी मैंने कुछ फैक्ट्स बताए हैं वो बस आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है। अब डिस्कस करेंगे श्री रामचंद्र मिशन के बारे में। तो 75 साल श्री रामचंद्र मिशन के कंप्लीट हो गए हैं, राइट। और हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर के द्वारा एक इवेंट के दौरान इस चीज को एड्रेस किया गया था, राइट। और कुछ इंपॉर्टेंट चीजों की बात करते हैं श्री रामचंद्र मिशन से रिलेटेड। तो सबसे पहली चीज तो ये एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन हम लोग को देखने को मिलता है और ये एक आध्यात्मिक आंदोलन था, स्पिरिचुअल मूवमेंट था ये इंडिया के अंदर। इस मूवमेंट के तहत सहज मार्ग की प्रैक्टिस सिखाई जाती है और हार्टफुलनेस मेडिटेशन की प्रैक्टिस सिखाई जाती है कि सही रास्ते में चलो, नेचुरल पाथ को पकड़ो। और सहज मार्ग की आपको बात करेंगे तो राजयोग जो है उसका एक फॉर्म है ये सहज मार्ग, राइट। और इस नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन को, रामचंद्र मिशन को रजिस्टर करवाया गया था 1945 में रामचंद्र जी के द्वारा उत्तर प्रदेश के अंदर शाहजहांपुर में इसको जो है वो रजिस्टर करवाया गया था। और इसका आज की रेट में हेडक्वार्टर हैदराबाद तेलंगाना में हमें देखने को मिलता है। ये एक प्रकार का मेडिटेशन सिस्टम है जिसमें मेडिटेशन इन्वॉल्व है, प्रेयर्स प्रार्थना इन्वॉल्व है, क्लीनिंग इन्वॉल्व है। क्लीनिंग यानी कि आत्मा का शुद्धिकरण जो बोलते हैं ना कि पूरी बुरे विचार जो है वो माइंड से बॉडी से निकाल दो, यानी कि पूरी बॉडी को प्रॉपर तरीके से डिटॉक्स करो, राइट। डिटॉक्स मतलब सिर्फ बॉडी में जो हम लोग देखते हैं ना कि मतलब फिजिकली डिटॉक्सिफिकेशन की बात नहीं हो रही, मेंटली डिटॉक्सिफिकेशन की बात हो रही है कि जितने भी बुरे विचार है, नकारात्मक विचार है, सब हटाओ, राइट, और सही रास्ते पे चलो। तो ये ये सब चीजें सिखाता है ये मिशन, ठीक है। तो ये रामचंद्र मिशन हम लोग को देखने को मिलता है। बस इतनी सी बेसिक सी फैक्ट्स हैं जिसके बारे में बस आप लोग को जानकारी होनी चाहिए। और पेपर वन से रिलेटेड सिर्फ इतने ही टॉपिक्स हैं। अब अपन पेपर टू के टॉपिक्स की तरफ आगे बढ़ेंगे। आईएसएल डिक्शनरी की यहां पर बात करेंगे। आईएसएल, आईएसएल का फुल फॉर्म क्या है? Indian sign language. Indian sign language की डिक्शनरी हम लोग को ये देखने को मिल रही है। इसका तीसरा एडिशन लॉन्च किया गया है अभी रिसेंटली। छह कैटेगरीज में दस हजार टर्म्स आईएसएल के इस डिक्शनरी के अंदर देखने को मिले हैं। तो साइन लैंग्वेजेस के बारे में आप लोग को आइडिया है ही कि जो लोग सुन नहीं पाते हैं वो साइन लैंग्वेजेस के थ्रू जो है वो पढ़ पाते हैं, समझ पाते हैं, राइट। तो वो चीज हम लोग को साइन लैंग्वेजेस में देखने को मिलती है। ये डिक्शनरी जो अभी, अ, इसका तीसरा एडिशन जो लॉन्च किया गया है, इसको प्रिपेयर किया गया है Indian sign language research and training centre के द्वारा। और Indian sign language research and training centre आती है social justice and empowerment ministry के अंडर। और ये जो है I S L R T C, जो मैंने भी आपको बताया, Indian sign language research and training centre, ये एक ऑटोनॉमस बॉडी है। और rights of person with disabilities act 2016, ये जो कानून है, इसके थ्रू साइन लैंग्वेज को मान्यता प्रोवाइड की हुई है, साइन लैंग्वेजेस को रिकॉग्नाइज किया गया है as a means of communication के तौर पर, राइट। कम्युनिकेट करने का जो जरिया है, मीन है, वो एक साइन लैंग्वेज भी है और उसको प्रॉपरली रिकॉग्नाइज भी किया गया है। तो ये वाली चीज भी आप लोग को थोड़ी सी पता होनी चाहिए, ठीक है। तो ये था सिंपल सा टॉपिक जिसकी आपको एक जानकारी होनी चाहिए। अब देखिए, United Nation peace keeping mission, ये एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। सबसे पहले तो मैं आप लोग को बता दूँगा इसकी इस टॉपिक को मैं आप लोगों को ऑलरेडी पहले भी प्रीवियस मंथ्स में भी कई बार कवर करा चुका हूँ, और अभी मैंने क्या किया, एक सेपरेट वीडियो जो है वो इसका आप लोगों के लिए प्रोवाइड करा दिया है। यूट्यूब के सर्च कॉलम पर आपको सिंपली लिखना है United Nation peace keeping mission, उसके आगे लिख देना मेरा नाम Kamlaksh, K A M L A K S H. कल ही के दिन मैंने एक सेपरेट वीडियो जो है वो इसका, अ, जो है वो पब्लिश कर दिया है। और ऐसे जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं, मैं सोच रहा हूँ उसका एक सेपरेट सेपरेट वीडियो जो है वो बनाता चलूं, जिससे कि कभी भी इस प्रकार के टॉपिक्स आते हैं तो आपको ये बता दूँ कि इस, इस फलाना वीडियो से डायरेक्टली इस टॉपिक को देख लो आप, राइट, या सुन लो आप। तो ये जरूर सुन लेना, United Nation peace keeping mission बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। पूरी चीज डिटेल में इस मिशन से रिलेटेड मैंने बताई हुई है। इवन इंडिया और, अ, United Nation peace keeping mission में, यानी कि इंडिया का क्या कंट्रीब्यूशन है इस मिशन के अंदर हमें देखने को मिलता है, चाइना का क्या कंट्रीब्यूशन है, यूएसए का क्या कंट्रीब्यूशन है, तो ये पूरी चीज मतलब अच्छे से बताई हुई है प्रॉपर तरीके से। और अभी ये टॉपिक news में इसलिए आया क्योंकि हम लोगों ने 2 लाख वैक्सीन के doses United Nation peace keepers को गिफ्ट किए हैं, तो इसको लेकर ये टॉपिक हमें news में देखने को मिला। और इसका अनाउंसमेंट किया था हमारे external affairs minister S Jaishankar ji के द्वारा, राइट। और एक्चुअली में एक डिबेट थी, एक ओपन डिबेट थी यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की, जो पिछले साल जो रेजोल्यूशन 2532 जो है वो, वो पास हुआ था, तो उसको इंप्लीमेंट करने को लेकर ये डिबेट हमें देखने को मिली थी। तो रेजोल्यूशन 2532 क्या है गाइस, तो इसके बारे में मैं आपको एक जनरल जानकारी दूँ तो पूरे दुनिया भर में जितनी भी, अ, एक्टिविटीज होती हैं जो कि पीस के अगेंस्ट होती है, यानी कि जहाँ पर भी पूरे दुनिया भर में कहीं अत्याचार हो रहा है, अ, टेररिज्म हो रहा है, डर हो, अ, लोगों के बीच में देखने को मिल रहा है, होता है ना कई कई सारी जगह पर हम लोग देखते हैं, तो ऐसे ऐसी चीजों को खत्म करना है, समाप्त करना है, राइट, पूरी तरह से।
तो इसी पर ही 2532 करके रेजोल्यूशन जो है ये हमें देखने को मिला था पिछले साल, ठीक है। तो ये चीज है जिसके बारे में बस आपको सिंपल से फैक्ट जानकारी होनी चाहिए। और United Nation peace keeping mission के बारे में ध्यान से देख लेना, मैंने सेपरेटली वीडियो आप लोगों की सहूलियत के लिए ही बनाया हुआ है, जिससे कि आपको कहीं और किसी लेक्चर के अंदर घुसकर फाइंड आउट करने की जरूरत ना पड़े, सीधे आपके सामने वीडियो आ जाए। अब बात करेंगे जुवेनाइल जस्टिस एक्ट के बारे में। तो यूनियन कैबिनेट ने मंजूरी दे दी है juvenile justice care and protection of children act 2015 को। तो जुवेनाइल जस्टिस के बारे में थोड़ा बहुत तो आपको आइडिया हो गई कि जैसे कि कई बार कुछ बच्चे क्राइम में इन्वॉल्व हो जाते हैं, राइट, जिनकी उम्र 18 साल से नीचे की होती है, जो लोग क्राइम में इन्वॉल्व हो जाते हैं जो बच्चे, तो उनकी प्रोसीडिंग वगैरह किस प्रकार से होगी, तो वो ये कानून पूरी चीजें बताता है, जुवेनाइल जस्टिस एक्ट बताता है। इवन जैसे कि कई बार बच्चों के ऊपर अत्याचार होता है, एक्सप्लॉइटेशन होता है बच्चों के ऊपर, राइट, बच्चों को, बच्चों का माइंड वॉश करके उनको टेररिस्ट एक्टिविटीज में इन्वॉल्व कर दिया जाता है, तो ऐसे बच्चे जो हैं उनको प्रोटेक्शन देने पर भी ये कानून काम करता है, राइट, जुवेनाइल जस्टिस एक्ट। तो ये चीज आपको थोड़ी सी ध्यान में रखनी है। इसके अमेंडमेंट को अभी अप्रूवल दे दिया है, इसमें संशोधन हो रहा है। अमेंडमेंट क्या-क्या होंगे, तो ये आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये अमेंडमेंट जानना और ध्यान भी रखना, क्योंकि आने वाले समय में आप UPSC की तैयारी कर रहे हो, आने वाले समय में आप डीएम बन जाओगे, राइट, किसी डिस्ट्रिक्ट के कलेक्टर बन जाओगे, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट बन जाओगे, तो उस समय आप लोगों को कुछ पावर्स प्रोवाइड कराएगा ये कानून, यानी कि इस कानून के तहत आप लोग के पास आने वाले समय में पावर होगी। तो क्या पावर होगी डीएम के पास, तो उसको ध्यान से सुनो। तो डीएम जो है गाइस, ये एडॉप्शन ऑर्डर्स इशू कर सकते हैं और साथ ही साथ ये कानून प्रॉपर तरीके से इंप्लीमेंट हो रहा है कि नहीं हो रहा उसकी निगरानी रखेंगे। डीएम खुद निगरानी रखेंगे कि इस कानून का इंप्लीमेंटेशन प्रॉपर तरीके से हो रहा है कि नहीं हो रहा। साथ ही साथ डीएम और एडीएम, एडिशनल डीएम जो है ये मॉनिटर करेंगे कि जो एजेंसीज इस कानून को इंप्लीमेंट करने से रिलेटेड बनाई गई हैं वो प्रॉपर तरीके से कार्य कर रही हैं कि नहीं कर रही, तो उसके ऊपर निगरानी रखेंगे। साथ ही साथ district child protection unit DM के अंडर आएगी। और इसके अलावा अगर कोई भी शेल्टर होम सेटअप होना है बच्चों का, शेल्टर होम मतलब समझते हो ना, जहां पर बच्चों को रखा जाएगा, उनको प्रोटेक्शन दी जाएगी, तो जहां पर भी शेल्टर होम सेटअप हो रहा है, राइट, या फिर उसकी एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन के लिए आई है, तो उस समय डीएम खुद पर्सनली चेक करेंगे, जांच करेंगे कि उस शेल्टर होम के पास क्षमता है कि नहीं बच्चों को संभालने की, वो, वो केपेबल है कि नहीं है बच्चों को संभालने के लिए। उस शेल्टर होम का जो ओनर है उसके पास्ट रिकॉर्ड को, उसके बैकग्राउंड को भी चेक किया जाएगा। देखा जाएगा कि सामने वाले व्यक्ति जिसने शेल्टर होम को सेटअप करने को लेकर एक एप्लीकेशन दी है, उस व्यक्ति का सोसाइटी को लेकर क्या नजरिया है, क्या उसने सोसाइटी के लिए पास्ट में कुछ वेलफेयर काम किए हैं कि नहीं किए, स्पेशली बच्चों से रिलेटेड, राइट, कहीं उसका क्रिमिनल रिकॉर्ड तो नहीं है किसी भी प्रकार का। तो पूरी चीज प्रॉपर तरीके से जांच कर, करेंगे डीएम, और फिर उसके बाद फिर वो शेल्टर होम को रजिस्ट्रेशन प्रोवाइड किया जाएगा। और डीएम जो है वो इंडिपेंडेंटली खुद से इवैल्यूएट करेंगे कि चाइल्ड वेलफेयर कमेटी स्पेशल जुवेनाइल प्रोटेक्शन यूनिट और रजिस्टर्ड चाइल्ड केयर इंस्टीट्यूट जो है ये प्रॉपर तरीके से कार्य कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, इनका कामकाज कैसा हो रहा है, ये पर्सनली जो है वो डीएम इस पूरी चीज की जांच करेंगे। तो ये चीज हम लोग को देखने को मिल रही है अमेंडमेंट के अंदर। अब थोड़ी सी बात कर लेते हैं जुवेनाइल जस्टिस एक्ट के बारे में, 2015 के एक्ट के बारे में। तो इसने सन 2000 का एक्ट था juvenile justice care and protection of children act 2000, तो इसको अमेंड किया था 2015 वाले कानून ने, और अब 2015 वाला कानून भी फिर अमेंड हो रहा है, और अमेंडमेंट के अंदर क्या-क्या चीजें शामिल की गई हैं तो वो मैं आपको ऑलरेडी अभी बता चुका हूं, राइट। तो देखो इसमें क्या हम लोग को देखने को मिलता है कि जुवेनाइल जस्टिस बोर्ड सेटअप किया गया था इस, अ, 2015 के कानून के तहत, जे जे कानून के तहत, और चाइल्ड वेलफेयर कमेटी हर एक डिस्ट्रिक्ट में सेटअप करने की बात की गई थी कि हर एक डिस्ट्रिक्ट में जुवेनाइल जस्टिस बोर्ड और चाइल्ड वेलफेयर कमेटी होना ही होना है। और इन पर्टिकुलर, अ, जो कमेटी और बोर्ड जो है उनकी जो मेंबर्स होते हैं, तो मेंबर्स के सदस्य में मिनिमम एक महिला सदस्य तो होना ही चाहिए, ये अनिवार्य कर दिया है। और कारा की बात करें, सेंट्रल एडॉप्शन रिसोर्स अथॉरिटी की, तो इसको भी परमिशन दे दी थी कि ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी की तरह ऑपरेट करेगी। इसके अलावा इस कानून के अंदर और भी काफी सारे जो ऑफेंस है, अपराध है, उनको शामिल किया गया था, जैसे कि इलीगल एडॉप्शन, कि बच्चों का, बच्चों को इलीगली अडॉप्ट किया जा रहा है, राइट। बच्चों का उपयोग मिलिटेंट ग्रुप्स के द्वारा किया जा रहा है, डिसेबल्ड चिल्ड्रन के अगेंस्ट जो अत्याचार होते हैं, ऑफेंस होते हैं, अपराध होते हैं, तो वो ऐसे अपराध भी इसके अंदर शामिल कर लिए गए थे जो कि किसी दूसरे कानून के तहत प्रॉपर तरीके से कवर्ड नहीं है, राइट। तो ये ऐसे अपराध जो है वो शामिल किए गए हैं, आ, ये 2015 के अमेंडमेंट में। इसके अलावा जितने भी चाइल्ड केयर इंस्टीट्यूशंस हैं जो कि स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा चलाए जा रहे हैं या फिर प्राइवेटली वॉलंटरी बेसिस पर चलाए जा रहे हैं या नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा चलाए गए हैं, तो उनके लिए मैंडेटरी है कि उनको 6 महीने के अंदर ही अंदर, जब से उन्होंने, यानी कि जब से ये कानून आया 2015 का, तब उस कानून से 6 महीने के अंदर ही अंदर जितने भी एग्जिस्टिंग है, यानी कि जो पहले चल रहे थे शेल्टर होम्स वगैरह या इस, इस प्रकार के, अ, एनजीओज वगैरह, राइट, जो कि बच्चों चाइल्ड केयर से रिलेटेड है, राइट, तो उनको सबको रजिस्टर कराना मैंडेटरी कर दिया था इस 2015 के कानून ने। तो ये सब कुछ फैक्ट्स हैं, पॉइंट्स हैं जिसके बारे में आप लोग को एक आइडिया होना चाहिए, राइट। अब गाइस सीनियर ऑफिसर्स को और भी ज्यादा फाइनेंशियल पावर्स जो है वो प्रोवाइड की जा रही है डिफेंस के अंदर। तो जो डिफेंस की जो वेपन्स वगैरह जो होते हैं ना, उसको खरीदने की पावर जो है वो प्रोवाइड की जा रही है। जो सीनियर ऑफिसर्स, वाइस चीफ जो हमारी आर्म फोर्सेस के देखने को मिलते हैं, वाइस चीफ की रैंक के, उसके नीचे की रैंक के जो हैं, तो उनको और भी ज्यादा पावर प्रोवाइड की जा रही है। तो ये डेलीगेशन पावर का हम लोग को देखने को मिल रहा है, जो कि बहुत ही ज्यादा अच्छी बात है। इससे आर्म्ड फोर्सेस के अंदर मॉडर्नाइजेशन हम लोग को देखने को मिलेगा, राइट। और साथ ही साथ डिफेंस एक्विजिशन प्रोसीजर 2020 की बात करेंगे तो ये सितंबर 2020 में लाई गई थी। इसके बारे में मैं आप लोग को सितंबर में डिटेल में पढ़ा चुका हूं ऑलरेडी।
और नई पॉलिसी जो है इसका मेन पर्पस ये था कि डिफेंस प्रोक्योरमेंट प्रोसीजर जो था 2016 का, उसको हटाया गया था और हटाकर नया डिफेंस एक्विजिशन प्रोसीजर 2020 का ला दिया गया और 1 अक्टूबर 2020 से ये हम लोग को देखने को मिला था। और डिफेंस एक्विजिशन प्रोसीजर के अंदर पॉलिसीज और प्रोसीजर होते हैं कि, अ, जो वेपन्स वगैरह जो होते हैं ना उसको किस प्रकार से खरीदा जाएगा, जो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के, अ, के पास जो बजट होता है तो उस बजट में किस प्रकार से वेपन्स वगैरह को खरीदना है, परचेज कैसे करना है, डील कैसी होनी चाहिए, किस प्रकार के वेपन होने चाहिए। तो ये पूरी डिटेल में पूरी प्लान पॉलिसी जो है वो इसकी प्रोसीजर के अंदर हमें देखने को मिलती है। हालांकि इसके नाम से ही क्लियर है डिफेंस एक्विजिशन प्रोसीजर कि डिफेंस के जितने भी प्रोडक्ट्स वगैरह जो होते हैं उनको प्रोक्योर करने के, उनके एक्विजिशन के प्रोसीजर इसमें हम लोग को देखने को मिलते हैं, राइट। तो ये सिंपल सी चीज है। और इसमें, अ, ये यानी कि ये डिफेंस एक्विजिशन प्रोसीजर जो है ये हमारी आर्म्ड फोर्सेस हैं इंक्लूडिंग कोस्ट गार्ड ऑल्सो, उसे मॉडर्नाइज करने में मदद करता है। और आपको एक फैक्ट मैं बता दूंगा इस, हालांकि मैंने अपने रेगुलर व्यूअर्स को ऑलरेडी बता चुका हूं कि इंडियन आर्म्ड फोर्सेस के अंदर अक्सर लोग सोचते हैं कि सिर्फ तीन ही फोर्सेस आती हैं, जैसे कि Indian army, Indian air force और इंडियन नेवल फोर्स। बट आपको बता दें कि इंडियन आर्म्ड फोर्सेस का जिक्र जहां पर भी होता है वहां पर चार फोर्सेस होती हैं। इसमें तीन फोर्सेस के अलावा इंडियन कोस्ट गार्ड भी शामिल होती है। तो इंडियन कोस्ट गार्ड भी हमारी इंडियन आर्म्ड फोर्सेस का ही हिस्सा है। तो ये फैक्ट भी आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है। और डिफेंस एक्विजिशन प्रोसीजर के बारे में डिटेल में मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है आप लोग को ऑलरेडी, इस पर एक सेपरेट वीडियो भी जो है वो आप लोग के लिए बना दिया है, प्रोवाइड कर दिया है। और डिफेंस एक्विजिशन प्रोसीजर नाम से ये वीडियो का टाइटल आपको मिल जाएगा। और ये मेरी अब कोशिश है गाइस आप लोगों के लिए, स्पेशली आपके मेंस के समय पर आ, मैं मतलब काम ये कर रहा हूं कि अब से जो भी रिपीटेड टॉपिक्स हो रहे हैं, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हो रहे हैं, उस पर मैं आपको सेपरेट वीडियो दे रहा हूं। क्योंकि कई बार क्या होता है कि मेंस के समय पर या एग्जाम से पहले जो है अगर आपको रिवाइज करना होता है इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को, जो टॉपिक रिपीट हुए हैं, तो आपको बार बार वीडियो के अंदर जाकर बीच में घुसना पड़ेगा, तो उसमें भी आपका टाइम वेस्ट होगा। तो उससे बेटर है मैंने आप लोगों के लिए क्या किया है, प्लेलिस्ट आप चेक करेंगे अपने current affairs by Kamlaksh Jha YouTube channel के अंदर, आप प्लेलिस्ट देखिएगा तो प्लेलिस्ट में आपको जीएस पेपर वन, पेपर टू और पेपर थ्री की प्लेलिस्ट भी मैंने बना दी है। और उसी में वीडियोस है वो, यानी कि ये क्लिप्स वगैरह जो है शॉर्ट शॉर्ट वीडियोस की, यानी कि पांच छह मिनट का ये पूरा वीडियो या दस मिनट का, बारह मिनट का जो ये पूरा एक टॉपिक, मतलब ये पूरे टॉपिक वाइज जो है वो आप लोग के लिए सेपरेट कर दिए मैंने, जिससे कि क्या हुआ, पेपर वन अगर मेंस का दे रहे होगे तो उससे पहले आप स्क्रॉल कर लो पूरे जितने भी वीडियोस हैं, आप रिवीजन भी आपको हो जाएगा तुरंत। और देखना नहीं है, भले देखो मत, जो चीज डाउटफुल लग रही है वो एक बार देख लो। वैसे तो कायदे में आपको मैगजीन से रिवीजन करना चाहिए, बट फिर भी जैसे ही कुछ स्टूडेंट जो है वो मैगजीन वगैरह परचेज नहीं करते हैं, और तो उनके लिए भी इसमें फायदा हो जाएगा। और जो ऑलरेडी पेड पैकेज में है वो भी जैसे फ्री टाइम में बैठे हुए हो तो चेक कर लिए कि चलो यार एक बार जीएस पेपर वन के रिपीटेड टॉपिक्स को देख लेते हैं, राइट। तो आपने इस प्रकार से स्क्रॉल करके देख लिया। और यदि आप मुझे बोलोगे तो फिर आने वाले समय में मैं क्या कर सकता हूं, आप लोगों के लिए जितने भी ये टॉपिक्स आपको जीएस पेपर वन, पेपर टू, पेपर थ्री के एक वीडियो में देता हूं, उसके सेपरेट वीडियो भी सेपरेट प्लेलिस्ट के अंदर डाल दूंगा, अगर आप बोलोगे तो, राइट। इतना भी मैं कर सकता हूं।
राइट। बट अभी तो स-, अ, स-, अ, जो रिपीटेड टॉपिक्स आ रहे हैं, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आ रहे हैं, उनकी ये मैं ऐसे टॉपिक्स बनाकर आपको सेपरेटली प्रोवाइड करा रहा हूँ। तो ये मेरी एक कोशिश है, अगर अच्छी लगे तो बताइएगा जरूर नीचे कमेंट बॉक्स पर। ये आपके फायदे के लिए एक चीज मैंने सोची थी कि इस प्रकार से भी आपका फायदा होगा, तो ये इस तरीके की चीज मैं कर रहा हूं अभी। तो डिफेंस एक्विजिशन प्रोसीजर का ये टॉपिक जरूर देख लेना। और गाइस जब मैं आपको बोलता हूं कि ये टॉपिक आप देखो, ये मैंने पढ़ाया हुआ है, रिपीटेड टॉपिक है, तो उसको उसी दिन देखा करो। ये मत सोचा करो कि अरे यार रात में देख लेंगे, शाम में देख लेंगे। जैसे ही आपने lecture फिनिश किया तुरंत इस टॉपिक को देख लो आप, राइट। तो उससे क्या फायदा होगा, आपका उस दिन का पूरा जो lecture है वो कंप्लीट होगा। क्योंकि ये जो पूरा lecture है इसमें अगर कोई रिपीटेड टॉपिक आ रहा है और मैं आपको बता रहा हूं कि ये रिपीटेड टॉपिक यहां पर है, तो आप उसको देखिए, ये आपकी जिम्मेदारी है और ये चीज आपको करना है। और इसलिए मैं आपको lecture के स्टार्टिंग में ही बोलता हूं कि जो भी चीज मैं यहाँ पर आपको पढ़ा रहा हूं उसको आपको फॉलो तो करना ही करना है, और जो इंस्ट्रक्शंस देता हूं उसको भी आपको रिलीजियसली फॉलो करना है। तो ये इंस्ट्रक्शंस होते हैं कि आपको ये करना है, तो ये किया करो जरूर, ठीक है। इसको स्किप बिल्कुल मत किया करो, और कोशिश किया करो जब आप वाला, अ, टॉपिक देख लो तो उसके नीचे कमेंट कर दिया करो कि सर ये देख लिया हमने, इस दिन देख लिया है, इस दिन के lecture में आपने बोला था तो ये हमने टास्क कंप्लीट कर दिया। तो उससे क्या मुझे भी पता लगता रहेगा कि हाँ यार आप भी मेहनत कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो, और आप भी अपने आप को, अ, जो है वो रिस्पॉन्सिबल मानोगे कि हाँ यार सर ने बोला है तो मैं देख लेता हूँ या देख लेती हूँ और नीचे कमेंट कर दूंगा या कर दूंगी, जिससे कि सर को भी पता लग जाए और मेरी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी हो गई, कंप्लीट हो गई, राइट, कि मैंने ये टॉपिक जो है वो कंप्लीट कर लिया अपना। तो ये civil services की जो तैयारी है इसको एक एज अ चैलेंज के तौर पर लो कि आपको हर एक टॉपिक जो है वो कवर करते हुए चलना है और जिस सिलेबस के अंदर पूरी चीजें जो है वो आपको फिनिश करते हुए चलना है। तो टास्क की तरह लो, अपने अंदर एनर्जी भर के टास्क की तरह लो कि यार आप एक टास्क फिनिश कर रहे हो, चैलेंज कर रहे हो आप, राइट, और उसी चैलेंज करते करते एक दिन एग्जाम निकल जाएगा, मजा आ जाएगा, ठीक है। तो ये चीज है, और मोटिवेटेड भी रहोगे क्योंकि ह्यूमन ब्रेन क्या करता है, जब भी उसके सामने कोई चैलेंज आता है ना तो मोटिवेटेड रहता है। तो अपने हर एक दिन को एक चैलेंज की तरह ट्रीट किया करो कि सुबह उठने से पहले पूरे टास्क बना लिया आपने, या रात में सोने से पहले पूरे टास्क बना लिए कि आप क्या-क्या करोगे, और अपने आप को चैलेंज करो कि ये फलाना चीज जो है वो मैं करूंगा या करूंगी। और चैलेंज करने के बाद हमारा ह्यूमन ब्रेन रिवॉर्ड भी मांगता है, क्योंकि अगर आप जब तक ह्यूमन ब्रेन को रिवॉर्ड नहीं दोगे, अपने आप को अगर कुछ गिफ्ट नहीं करोगे या रिवॉर्ड नहीं दोगे, तो फिर तब तक उसको मजा नहीं आएगा। बट एक बार टास्क कंप्लीट करो, रिवॉर्ड दो अपने आप को, फिर टास्क कंप्लीट करो, फिर रिवॉर्ड। रिवॉर्ड में कुछ भी हो सकता है कि आप अपने फ्रेंड के साथ घूमने चले गए, एक राउंड मार लिया आपने, या जो भी आपकी फेवरेट चीज है खाने पीने की, या जो भी रेस्टोरेंट है वहां जाके कोई डिश खा ली, मतलब कुछ भी हो सकता है वो, राइट। बट ऐसा भी नहीं होना चाहिए कि रिवॉर्ड के तौर पर अरे भैया अब तो पचमढ़ी चल लेते हैं, हमने आज का काम पूरा कर लिया, या चलो गोवा चल लेते हैं, वो सब काम नहीं करना है ना। तो वो भी थोड़ा ध्यान में रखना कि रिवॉर्ड जो होना चाहिए वो उतना ही होना चाहिए जितना काम किया। जैसे कि हाँ, ऐसा रिवॉर्ड दे सकते हो आप अपने आप को कि तीन चार महीने तक रिगरसली आपने पढ़ाई करी प्रॉपर पूरे, यानी कि आपने ऐसा प्लान बना लिया कि यार तीन महीने तक मैं अपने हर दिन के अगर रिकॉर्ड, अ, या, या हर दिन के जो, अ, जो चैलेंजेस हैं, अ, तो वो अगर मैं पूरा न-, कर लूंगी, अ, या कर लूंगा पूरे चैलेंजेस को, और एक भी दिन बिना स्किप किए या बिना डिले किए, तो फिर मैं तीन महीने के बाद एक फैमिली ट्रिप बनाऊंगा या बना लूंगी, या फिर एक लंबी कोई ट्रिप अपने दोस्तों के साथ बना लूंगा, बना लूंगी। ऐसा प्लान करो आप, तो इस तरीके से आपकी पढ़ाई करने में भी आपको मजा आएगा और मोटिवेटेड रहोगे यार, तो ये इंपॉर्टेंट होता है। चलो एनीवेज अब आगे की बात करेंगे। नागालैंड असेंबली के अंदर एक पैनल जो है वो तैयार किया गया है नागा पॉलिटिकल इश्यूज को रिजॉल्व करने के लिए, तो इस पर थोड़ी सी बात करते हैं।
सात मेंबर की ये ड्राफ्टिंग कमेटी है, ये बनाई गई है और दो डिकेड्स के आसपास हो गए हैं, बीस साल के आसपास हो गए, इशू जो है वो टैकल हो नहीं रहे हैं। तो इश्यूज को टैकल करने के लिए जो पॉलिटिकल इश्यूज है नागालैंड के अंदर, तो उसके लिए ये कमेटी, ड्राफ्टिंग कमेटी जो है वो तैयार की गई है, इसका गठन हुआ है। इसके बैकग्राउंड की बात करेंगे इस तो ये पीरियड था 1997 का, उससे पहले के लगभग 20 सालों तक आर्म्ड एक्सट्रीमिज्म हम लोग को नागालैंड के अंदर देखने को मिला था। फिर थोड़ी सी शांति आई थी क्योंकि सीज फायर हुआ था, युद्ध विराम घोषित कर दिया था। इसेक मुइवा फैक्शन जो हम लोग को national socialist council of Nagaland का देखने को मिलता है, या फिर N S C N I M जो हमें देखने को मिलता है, तो इसने युद्ध विराम कर दिया था, सीज फायर डिक्लेयर कर दिया था। उसके बाद थोड़ी फिर शांति आई थी, फिर बातचीत जो है वो काफी चलती रही। 2015 में भी हमने देखा कि फ्रेमवर्क एग्रीमेंट लाया गया था सेंटर के बीच में और N S C N I M के बीच में। फिर नवंबर 2017 में लाया गया, बट फिर भी एज सच कुछ पोजीशन ठीक नहीं हुई, राइट। तो अभी पॉलिटिकल पोजीशन को ठीक करने के लिए भी कार्य चल रहा है। और इसमें आपको मैं बता दूंगा इसकी जो पॉलिटिकल इशू था प्री इंडिपेंडेंस का और पोस्ट इंडिपेंडेंस का, उसको भी समझेंगे, क्योंकि नागालैंड एक ऐसी स्टेट है हमारी कंट्री के अंदर जिसने अपने आप को इंडिपेंडेंटली घोषित कर दिया था और वहां के लोग भी खुद चाहते हैं कि नागालैंड जो है वो इंडिपेंडेंट एक टेरिटरी के तौर पर आए या इंडिपेंडेंट कंट्री के तौर पर बन जाए, राइट। तो वहां के लोग भी इवन चाहते हैं, तो इस पर भी थोड़ी सी चर्चा करते हैं। तो देखो, इंडिपेंडेंस से पहले ब्रिटिशर्स ने आसाम को 1826 में अनेक्स कर लिया था, कब्जा कर लिया था आसाम के ऊपर ब्रिटिशर ने 1826 में। फिर 1881 में नागा हिल जो थी वो ब्रिटिश इंडिया का पार्ट बन गई थी और पहला नागा रेजिस्टेंस हम लोग को देखने को मिला था जब 1918 में नागा क्लब बनाया गया था और 1929 में साइमन कमीशन को कहा गया था कि हमें अकेला छोड़ दो, हम जिस प्रकार से एंशिएंट पीरियड पे थे, प्राचीन काल पे जिस तरीके से हम थे उसी तरीके से हमें रहना है और वैसे ही हम रहेंगे, तो हमें अकेला छोड़ दिया जाए। तो ये इन्होंने घोषणा कर दी थी सेपरेट रहने की। फिर क्या हुआ था, 1946 में नागा नेशनल काउंसिल एनएनसी जो है वो सामने आई थी और उसने नागालैंड को एक इंडिपेंडेंट स्टेट, इंडिपेंडेंट टेरिटरी के तौर पर घोषित कर दिया था 14 अगस्त 1947 को। और एनएनसी नागा नेशनल काउंसिल जो है गाइस, इसने फिर क्या किया, नागालैंड को एक सोवरेन स्टेट के तौर पर स्टेब्लिश किया और वहां पर 1951 में एक रेफरेंडम भी कंडक्ट हुआ था। रेफरेंडम के, रेफरेंडम के तौर पर आपको बता दें कि रेफरेंडम समझते हो ना क्या होता है, रेफरेंडम के अंदर क्या होता है, वहां पे रहने वाले जो लोग हैं, पब्लिक जो है, उनसे वोटिंग करवाई जाती है, उनको उनसे डिसीजन मांगा जाता है, राइट, कि वो, वो पब्लिक डिसीजन ले। जैसे कि रेफरेंडम में ऐसा होता है कि जैसे कि हमें मतलब अलग अलग जगह पर रेफरेंडम्स देखने को मिलते रहते हैं कि जहां पर पब्लिक से ही कहा जाता है कि पब्लिक वोट दे और पब्लिक बताए कि उसको क्या करना है। तो नागालैंड की पब्लिक ने 99% नागालैंड की पब्लिक ने बोल दिया था कि उनको इंडिपेंडेंट नागालैंड चाहिए, यानी कि उनको सेपरेट रहना है, राइट, यानी कि उनको किसी के साथ भी शामिल नहीं होना है। फिर इंडिपेंडेंस के बाद मार्च 22 1952 में एक अंडरग्राउंड नागा फेडरल गवर्नमेंट और नागा फेडरल आर्मी जो है उसका गठन हुआ था।
फिर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अपनी आर्मी जो है वो भेज दी थी कि इस प्रकार की जो इंसर्जेंसी चल रही है, इशू जो चल रहे हैं नागालैंड के अंदर की, वो सेपरेट टेरिटरी बनाना चाह रहे हैं, तो हम लोगों ने हमारी आर्मी वहां पर भेजी और 1958 में armed forces special power act को हम लोगों ने लागू कर दिया था। और आप सभी लोग वाकिफ हैं गाइस कि 1960s में नागालैंड इंडिया का पार्ट बन गई थी इसी पर्टिकुलर, जब हमारी आर्मी वहां पर गई थी तो उसके बाद, राइट। तो ये चीज हम लोग को देखने को मिली थी। और आफ्सपा, ये भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, armed forces special powers act, ये टॉपिक भी आपका मैंने कवर कराया हुआ है। आपको सिंपली AFSPA या armed forces special power act या फिर अपने चैनल के वीडियो कॉलम पे जाकर आफ्सपा सर्च कर लेना, ये वीडियो आपको मिल जाएगा। ये भी एक सेपरेट वीडियो मैंने जीएस पेपर टू का आपका अलग बनाया हुआ है, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं। और पेपर टू से इतने ही टॉपिक्स थे गाइस। और सी सेट का कोर्स आपके लिए अवेलेबल है गाइस, पूरी क्लासेस आपको सी सेट की करवाई जा रही है। और ये वाला अगर आप कोर्स ले लेते हैं तो आपको सी सेट के लिए परेशान होने की जरूरत नहीं। और हाँ, highly recommended for those student जिनका मैथ्स और रीजनिंग वीक है, क्योंकि गाइस सी सेट को अगर आप चाह रहे हो, आपका मैथ्स और रीजनिंग वीक है और आप इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन के ऊपर बेस निकालना चाह रहे हो, क्वालिफाई करना चाह रहे हो, तो आपको बता दें कि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर एक बार उठा के मार्क कर लो। और मैं तो ये कहूंगा कि अभी वक्त है आप लोगों के पास, पिछले पांच साल के पेपर सी सेट के उठा के सॉल्व करने की कोशिश करो। अगर आप क्वालिफाई कर पा रहे हो, अच्छे खासे डिसेंट आपके मार्क्स आ रहे हैं क्वालिफाई करने के बाद, तो कोई जरूरत नहीं सी सेट का कोर्स लेने की। बट अगर आप क्वालिफाई नहीं कर पा रहे हो, डिसेंट मार्क्स आपके नहीं आ पा रहे हैं, आपको मैं बता रहा हूं इससे अच्छा कोर्स आपको और कहीं नहीं मिलेगा। मात्र नाइन नाइनटी नाइन रुपीज पूरी फीस है, जिसमें आपका सी सेट आपको क्वालिफाई करवाया जाएगा और श्योरिटी के साथ, क्योंकि आपको यहाँ पर लाइव क्लास दी जा रही है। जो भी आपके डाउट्स हैं तुरंत आप पूछिए, जब तक आपका डाउट सॉल्व नहीं होगा तब तक सर वहां पर आपके लिए अवेलेबल रहेंगे। तो ये कोर्सेज जो है वो आप ज्वाइन कर सकते हैं। ऐसे ही हिस्ट्री का कोर्स भी है, एंशिएंट मेडिवल और मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री का कोर्स आपके लिए अवेलेबल है। पूरी की पूरी एंशिएंट मेडिवल और मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री आपकी कवर करवाई जा रही है। और ये कोर्स लेने के बाद आपको ancient medieval modern Indian history अलग से पढ़ने की जरूरत नहीं है, पूरी चीज यहां पर कवर करवाई जाएगी ए टू जेड। मतलब इससे बाहर का, इस कोर्स के बाहर का और कुछ आपसे नहीं पूछा जाएगा। और इसकी भी फीस बहुत ही कम है, मात्र फोर्टीन फोर्टी नाइन रुपीज हिस्ट्री की कोर्स की फीस है और सी सेट की नाइन नाइनटी नाइन फीस है। इसका भी डेमो अवेलेबल है दोनों का ही, तो आप डेमो जो है वो नीचे डिस्क्रिप्शन पर आपको मिल जाएगा, या फिर अगर नहीं मिलता है तो मुझसे मांग लेना डेमो, मैं आपको डेमो प्रोवाइड करा दूंगा, मेरे नंबर पर कॉन्टेक्ट करके आप मुझसे मांग लेना। और सोशियोलॉजी ऑप्शनल का कोर्स भी अवेलेबल हो चुका है अब। सोशियोलॉजी जिन भी स्टूडेंट्स का ऑप्शनल है, जरूर से जरूर कोर्स को ज्वाइन करिए, क्योंकि ऑप्शनल गेम चेंजर होता है। आप सोच रहे हो कि यार ऑप्शनल ऑप्शनल हम बाद में देख लेंगे, तो बाद में टाइम बचता नहीं है। अगर आप फुल फ्लेज अपने माइंड को प्रिपेयर करके अपनी तैयारी कर रहे हो कि आपको एनी how exam को क्रैक करना है, तो डेफिनेटली ज्वाइन करो, राइट। इसकी फीस जो है वो ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज इसकी फीस है। नीचे डिस्क्रिप्शन पर भी इसकी पूरी डिटेल्स आपको मिल जाएगी, आप मुझसे मांग लेना। अब बात करेंगे नासा के परसीवरेंस मिशन की। तो देखो आज मैंने आपको कहा है कि छप्पर फाड़ के रिपीटेड टॉपिक आए हैं, ये वाला टॉपिक भी रिपीटेड है, तीन अगस्त, तीन अगस्त 2020 के लेक्चर में 26 मिनट 50 सेकंड पे ये टॉपिक मैंने कवर कराया हुआ है आप लोगों को, तो वहां से इस टॉपिक को आप कवर कीजिएगा। बट इस टॉपिक के बारे में कुछ और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जो कि अभी इस आर्टिकल में अपन जानने वाले, वो सुनो आप ध्यान से, राइट। पहली चीज तो आप लोग अगर रेगुलर स्टूडेंट है तो आपको पता होगा कि ये परसिवरेंस मिशन जो है वो नासा का, ये मार्स का मिशन है। मार्स में ये रोवर गया है नासा का, और ये रोवर जो है वो मार्स में जाकर वेरियस चीजें कंडक्ट कर रहा है, यानी कि वहां पर वेरियस खोज वगैरह कंडक्ट कर रहा है, एविडेंसेस वगैरह कलेक्ट करने के लिए गया है। इसमें हेलीकॉप्टर भी एक है, इसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। और पहली बार ऐसा हो रहा है कि किसी दूसरे प्लेनेट पे कोई हेलीकॉप्टर जो है वो उड़ेगा और नासा का, तो ये चीज मार्स में हेलीकॉप्टर उड़ने वाला है नासा का, तो ये चीज यहां पर बताई जा रही है। तो परसिवरेंस मिशन के अंदर एक यूनिक इंस्ट्रूमेंट है। ये क्या करने वाले हैं नासा के लोग, मार्स में जाकर मॉक्सी करके इनका एक इंस्ट्रूमेंट है, मार्स ऑक्सीजन इसरो एक्सपेरिमेंट। पहली बार ऐसा हो रहा है कि ये प्लेनेट पे, दूसरे प्लेनेट पे ऑक्सीजन बनाएंगे, मैन्युफैक्चर करेंगे मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन को मार्स पे कार्बन डाइऑक्साइड की मदद से। तो मार्स में जो कार्बन डाइऑक्साइड है ना एटमॉस्फेयर में, उसकी मदद से ये लोग जो है वो ऑक्सीजन बनाने वाले हैं। तो ये चीज यहां पर बताई जा रही है। और इसमें इंजीन्यूटी, इंजीन्यूटी करके एक हेलीकॉप्टर है जो कि मार्स में उड़ेगा, राइट, हेलीकॉप्टर। और ये हेलीकॉप्टर जो है वो मार्स की वेरियस डेटा वगैरह जो है वो कलेक्ट करेगा। तो ये चीज हम लोग को देखने को मिल रही है, तो ये थोड़ा ध्यान में रखना मार्स का ये वाला मिशन। और ये तीन अगस्त के लेक्चर को जरूर जाकर देख लेना, इसमें पूरी चीज आपको बताई हुई है। और नासा के मार्स के पहले के कौन से कौन से मिशन, यानी कि पहले भी मार्स में कौन से कौन से मिशन हम लोग को नासा के देखने को मिले, क्योंकि नासा जो है वो मार्स से लगता है कि बहुत ज्यादा प्रेम कर रहा है, प्यार कर रहा है, क्योंकि पहले भी इसने जो है वो मिशन मार्स में भेज चुका है। नासा ने अपना रोवर मार्स में भेजा था 1997 में, उसके बाद से ये कई बार भेज चुका है। और ये मार्स पाथ फाइंडर मिशन था इसका जो इसने शुरू किया था। इसके अलावा मिशन के सक्सेस होने के बाद मार्स, नासा ने डिसाइड किया कि ये मार्स में लगातार जाएगा एविडेंसेस वगैरह कलेक्ट करने के लिए, यानी कि बहुत सारी ये खोज वगैरह करेगा वहां पे जाके। और दूसरी बार फिर ये इसने भेजा अपने ट्विन रोवर्स को, स्पिरिट और अपॉर्चुनिटी, ये ट्विन रोवर्स को भेजा मार्स के अंदर 2003 में इसने नासा ने। फिर तीसरा जो इसका अटेम्प्ट था वो उसने क्यूरियोसिटी मिशन जो है वो भेजा था 2012 में, राइट। तो ये चीज है कुछ प्रीवियस अटेम्प्ट्स या प्रीवियस मिशंस मार्स के, नासा के हम लोग को देखने को मिला मार्स में, राइट। तो इसकी आपको जानकारी होनी चाहिए। अब गाइस बात हो रही है प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम के बारे में। तो देखो छप्पर फाड़ के मैंने बोला है कि आज रिपीटेड टॉपिक है, आखिरी टॉपिक है ये वाला भी, ये भी रिपीटेड है। 6 अगस्त 2020 के लेक्चर में ये स्कीम मैंने आपको पढ़ाई हुई है, तो आप इस स्कीम को जरूर जाकर देख लीजिएगा। बाकी कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स अभी के लिए बताता हूं इस स्कीम से रिलेटेड। प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव है, तो इसमें मेनली नाम से समझ में आ जाना चाहिए आपको कि यहां पर फोकस किया जाता है सरकार के द्वारा कि इंडिया के अंदर ही वेरियस चीजों का प्रोडक्शन हो, मैन्युफैक्चरिंग इंडिया के अंदर ही हो, और जो भी कंपनीज वगैरह इंडस्ट्रीज वगैरह मैन्युफैक्चर कर, करती हैं इस स्कीम के थ्रू प्रोडक्ट्स वगैरह को, तो उनको इंसेंटिव प्रोवाइड किया जाता है। तो प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव ये स्कीम हमें देखने को मिलती है। यूनियन कैबिनेट ने अप्रूव कर दिया है पीएलआई को, प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम को, टेलीकॉम सेक्टर के लिए। तो टेलीकॉम सेक्टर से जुड़ी जितनी भी डिवाइसेस हैं, प्रोडक्ट्स वगैरह जो है मैक्सिमम जितने भी, वो इंडिया में मैन्युफैक्चर करने पर काम किया जा रहा है, राइट। तो ये चीज यहां पर बताई जा रही है। और इसमें बताया जा रहा है कि टोटल आउटले जो लगाया गया है, यानी कि जो मतलब इंसेंटिव की जो बात की जा रही है वो पांच सालों में बारह हजार twelve thousand one ninety five crore rupees की की जा रही है। एक अप्रैल 2021 से ये इंप्लीमेंट होगा। इस स्कीम की जो एक्सपेक्टेशन है कि फोकस किया जा रहा है कि प्रोडक्शन जो है इक्विपमेंट्स का इंडिया के अंदर किया जाएगा। जैसे मैंने भी आपको बताया टेलीकॉम सेक्टर से जुड़ी जितनी भी डिवाइसेस हैं, प्रोडक्ट्स हैं, वो इंडिया के अंदर मैन्युफैक्चर होंगी और उनकी जो कीमत होने वाली है वो 2.44 लाख करोड़ रुपीस होने वाली है। इससे डायरेक्ट और इनडायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगी चालीस हजार लोगों की लगभग। और बताया जा रहा है इस स्कीम के थ्रू तीन हजार करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट जो है वो इंडिया के अंदर देखने को मिलेगा और उस इन्वेस्टमेंट के through direct indirect employment generate होगी और टैक्सेस से भी सरकार का काफी फायदा होने वाला है। तो ये चीज यहां पर बताई जा रही है। और पीएलआई स्कीम के बारे में जरूर देख लेना 6 अगस्त 2020 के लेक्चर में। अब देखिए इतने ही टॉपिक थे आज के दिन, बट कुछ होमवर्क है आप लोगों के लिए। तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन को फंड कैसे मिलता है, तो इसके बारे में आप लोग को एक नोट्स बनाने कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जो है वो किस प्रकार से इस, इसके पास फंडिंग वगैरह आती है, तो इसके बारे में मैंने आप लोग को पढ़ाया हुआ है 24 और 25 जनवरी 2021 के लेक्चर में। और ये एक ही लेक्चर है, 24 25 जनवरी का एक ही सिंगल लेक्चर है, मेरे ख्याल से मंडे वाला दिन था ये। तो इस दिन मैंने कवर कराया हुआ है ये वाला टॉपिक, तो उसमें आप जाकर रेफर करके देख सकते हैं और उस पर नोट बना लीजिएगा आप एक। और आर्टिकल 110 आपको लक्ष्मीकांत की इंडियन पॉलिटी की बुक से आर्टिकल 110 पढ़ लेना है आज ही के आज। ये दो होमवर्क जो है वो आप फिनिश करिए और ये पूरे टास्क जो लेक्चर्स के दौरान मैंने आपको दिए हैं वो पूरे कंप्लीट कीजिए। सिर्फ इतनी सी चीज आपको करनी है और अगर आप ऐसा कर लेंगे तो नीचे कमेंट बॉक्स पे लिख देना सर होमवर्क डन, मुझे पता लग जाएगा आपने होमवर्क कंप्लीट कर लिया है। और आज है सैटरडे, कल है Sunday, कल के दिन आपका आएगा कौन सा लेक्चर आएगा? कल के दिन आपका कंपाइलेशन लेक्चर आएगा। जितने भी पिछले हफ्ते में जितने भी टॉपिक्स, जितने भी अपने news देखी है, तो वो पूरे के पूरे एक ही साथ कंपाइल करके एक सिंगल वीडियो में मैं आपको प्रोवाइड करूंगा। पांच एक घंटे के आसपास, साढ़े चार पांच घंटे के आसपास का वो पूरा वीडियो होगा। वो आपके रिवीजन के लिए होता है और स्पेशली उन स्टूडेंट्स के लिए भी वाला वीडियो होता है जो जॉब कर रहे होते हैं, क्योंकि जॉब करने वाले स्टूडेंट को एक ही दिन मिलता है, एक दो दिन, तो वो मतलब Sunday वाले दिन जो है वो इस वीडियो के थ्रू फायदा उठाते हैं। और जो रेगुलर स्टूडेंट है वो रिवीजन करते हैं टू एक्स की स्पीड में इस वीडियो के थ्रू। तो आप भी कर सकते हैं, या फिर आपको पेड पैकेज के अंदर जो मैगजीन प्रोवाइड की जाती है, मैगजीन नहीं मतलब कंपाइलेशन पीडीएफ प्रोवाइड की जाती है लेक्चर की, तो वो भी आप स्क्रॉल करके देखकर पूरा रिवीजन कर सकते हैं, क्योंकि रिवीजन बहुत इंपॉर्टेंट होता है। एक दिन तो आपको रिवीजन के लिए देना ही चाहिए, राइट। और बाकी हंड्रेड रुपीज पर मंथ की इसकी फीस है, मैंने आपको ऑलरेडी बताई दिया है, जिसमें आपको डेली लेक्चर्स की पीडीएफ मिलती है, हैंड आउट नोट्स मिलते हैं, वीकली कंपाइलेशन आपको दिया जाता है पीडीएफ का रिवीजन करने के लिए। जैसे कल के दिन Sunday, कल आपको वीकली कंपाइलेशन दिया जाता है पेड पैकेज के अंदर, और फिर आपको मंथली मैगजीन मिलती है। इतना सब कुछ मात्र हंड्रेड रुपीज पर मंथ की फीस में, राइट। तो चलो फिर अपन मिलेंगे अब मंडे को, तब तक के लिए bye bye, take care, have a great day ahead, tata.